Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे अंबुजा सीमेंट्स के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं, पहले हम लोग देख लेते हैं कंपनी के थोड़े बहुत नंबर्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और डिसाइड करेंगे कि किन लेवल्स के अंदर हम लोग इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं और आने वाले समय में इसके क्या टारगेट्स हो सकते हैं। तो मेन फोकस यहाँ पे हम लोग का चार्ट्स पे रहने वाला है, क्योंकि कंपनी ऑलरेडी एक लार्ज कैप है तो बहुत ज़्यादा डिस्कस करने के लिए नहीं है कंपनी के अंदर। हालांकि एक पॉइंट है वैल्यूएशन का जिसके ऊपर हम पॉइंट करेंगे और उस पर एक चीज़ हम लोग हमको समझाने का मन भी है आपको, तो वो भी आप लोग सुन लो। तो कंपनी की वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा है 56, जो कि हम मानते हैं कि थोड़ा सा हाई है ऑलरेडी। फिफ्टी सिक्स के फिफ्टी सिक्स के आसपास, उसके बाद सिक्सटी, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी के आसपास वैल्यूएशन थोड़ी सी हाई मानी जाती है, खास करके तब जब इंडस्ट्री की भी 28 की हो। और एक चीज़ आप लोग समझना, अब कंपनी जैसे अंबुजा सीमेंट है वो काफ़ी लार्ज कैप कंपनी है और काफ़ी इसके इंडस्ट्री से अगर हम लोग कंपेयर करेंगे तो इतनी इतनी कंपनियां नहीं होंगी जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन आपकी वन लाख फोर थाउजेंड के आसपास होगी, वन लाख, हाँ, वन लाख फोर थाउजेंड के आसपास की होगी। तो अब एक आप एक एग्जाम्पल के, अ, एक एग्जाम्पल से आप ये वाली कंडीशन समझने की कोशिश करना। अब मान लेते हैं कंपनी है एक्स वाई जेड, जो कि काफ़ी बड़ी कंपनी है और आपके कंट्री की जीडीपी में ऑलरेडी वो वन परसेंट कंट्रीब्यूट कर रही है। मतलब कि अगर आप सौ रुपये खर्चा करते हो तो एक रुपये उसके जेब में जाता है, इस हिसाब से वो कंट्रीब्यूट करती है जीडीपी को। तो यहाँ से कंपनी का वर्चुअली ग्रो करना बहुत ही इम्पॉसिबल हो जाता है। और उस केस में जब कंपनी ऑलरेडी एक परसेंट जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर रही है और उसकी वैल्यूएशन बहुत हाई हो, तो वहाँ से डाउनफॉल कंपनी के स्टॉक प्राइस के अंदर आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो। सेम केस यहाँ पे कुछ हम लोग को देखने को मिल रहा है। हम ये नहीं कह रहे कि अंबुजा सीमेंट बिजनेस बंद होगा या कंपनी ख़राब है, बस एक चीज़ यहाँ पे समझने वाली ये है कि कंपनी बहुत बड़ी है, मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से एक लार्ज कैप कंपनी है और ऑलरेडी एक अच्छा खासा यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं इसके पास मार्केट शेयर है। तो यहाँ से आप लोग बहुत तेज़ी से नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कंपनी की सेल्स यहाँ से ग्रो करे। अगर कुछ नहीं तो हो सकता है कि यहाँ पे आपको सेल्स ग्रोथ फ्लैट देखने को मिले इनफैक्ट। तो यहाँ से कंपनी के ग्रो करने के प्रॉस्पेक्ट थोड़े से कम हो जाते हैं और अगर उसकी वैल्यूएशन 56 की हो मल्टीपल्स की, तो वो और ज़्यादा यहाँ पे हम लोग कहेंगे कि थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाता है यहाँ पे कि कंपनी के अंदर थोड़ा सा एक करेक्शन आएगा। तो उस हिसाब से देखकर देखें तो ओवर प्राइस्ड है यहाँ पे। अब कंपनी की आरओसी की बात करें तो वो अच्छी है और रिटर्न ऑन इक्विटी थोड़ी सी यहाँ पे 15 के आसपास हम अच्छी मानते हैं, 15 के ऊपर यहाँ पे 11 की है। प्रमोटर्स की होल्डिंग देखेंगे तो हेल्दी है। सेल्स ग्रोथ यहाँ पे फ्लैट है, वही चीज़ सिमिलर कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर रहा है डेटा को, स्टॉक की वैल्यूएशन को। प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव है, मार्जिन नेट प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो वो अच्छी है यहाँ पे। अगर नीचे डिविडेंड की बात करें तो डिविडेंड अच्छा है, स्लो ग्रोअर्स का ही की अच्छी खासी कह सकते हो आपकी एक।
सिग्नल होता है, डिविडेंड कंपनी अच्छा पे करती है जब कंपनी स्लो स्लो ग्रो करती है। अब यहाँ पे डेट की बात करें, रिजर्व्स की बात करें तो डेट कंपनी के यहाँ पे काफ़ी कम है और उसके अगेंस्ट इन्होंने रिजर्व्स अच्छे खासे मेंटेन करके रखे हैं। यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो सेल्स के अंदर भी आप लोग देख सकते हो एक अच्छा खासा यहाँ पे 2010 के बाद तो खास करके 7000 था, अभी 30,000 है। बट यहाँ पे अल्टीमेटली अगर आप लोग देखोगे तो सेल्स ग्रोथ के अंदर थोड़ा सा यहाँ पे स्लो डाउन आया है, क्योंकि कंपनी यहाँ पे एक ऑलरेडी अच्छा खासा मार्केट कैप यहाँ पे गेन कर चुकी है। अब इनके पास स्लोली स्लोली यहाँ पे सेल्स बढ़ेगी, बट मेजरली जो होंगे आपको अगर सीमेंट सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट करना है खास करके तो, तो वो स्मॉल कैप्स होंगे, वो कहीं ना कहीं अपने बड़े पीयर्स की मार्केट कैप हो सकता है खाएं, नए जो कस्टमर्स हो सकता है वो तेज़ी से कैच करें तो वहाँ पे आपको ग्रोथ तेज़ी से देखने को मिलेगी। लार्ज कैप के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा सीन हो जाता है। अब मार्जिन की बात करें तो कंपनी अच्छे खासे ऑपरेटिंग मार्जिन है कंपनी की। बैलेंस शीट की बात करें, बैलेंस शीट में तो क्या आप देख ही चुके हैं हम लोग डेट और बोरिंग्स, तो यहाँ पे कुछ खास देखने को है नहीं। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग सेम रही है। एफ I की होल्डिंग में देखेंगे तो एफ I की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है यहाँ पे। डी I की होल्डिंग यहाँ पे अच्छी खासी बढ़ी है तीन परसेंट, तीन परसेंट से, और अल्टीमेटली देखेंगे तो पब्लिक की होल्डिंग भी यहाँ पे तीन परसेंट से बढ़ी है। अब आएंगे चार्ट्स पे, तो चार्ट से पिछली बार हमने डिस्कस किया था कि एक यहाँ पे cup and handle kind of pattern बना रहा है यहाँ से, तो अगर breakout देता है यहाँ से तो हम लोग एक इसके अंदर एंट्री कर सकते हैं। ऑल्दो इसके अंदर कोई एंट्री हम लोग को नहीं मिली, तो यहाँ पे हम लोग सेव हो गए, यहाँ पे बच गए एंट्री करने से। अभी यहाँ पे देखेंगे तो थोड़ा सा एक पुल बैक लिया, तो पुल बैक लेने के बाद अब ये थोड़ा सा काइंड ऑफ डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है, तो यहाँ से हम लोग को breakout देने के बाद अभी भी इसके अंदर हम लोग बाइंग कर सकते हैं। ऑल्दो हम फिर से वही चीज़ कहेंगे कि कंपनी की वैल्यूएशन थोड़ी सी ज़्यादा है, बट अगर हम लोग छोटी सी छोटी सी ट्रेड अगर इसके अंदर लेना चाहें तो उसमें कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग 15 से 20% तक का टारगेट लेंगे अगर breakout मिलता है इन वाले लेवल्स के ऊपर, और स्टॉप लॉस अकॉर्डिंगली सेट करेंगे। breakout देने के पहले वाली जो स्विंग होगी उसके पास हम लोग स्टॉप लॉस लगाएंगे। नहीं समझ में आ रहा है breakout के पहले वाली स्विंग, तो ऐसा समझ लो कि मान लो जैसे ये कप एंड हैंडल बन रहा है, एक अच्छा खासा पैटर्न है, यहाँ से अगर हम लोग को breakout देता ना तो इसकी पहली, इसके breakout से पहली वाली स्विंग ये है, तो यहाँ पे आप लोग स्टॉप लॉस लगा लेते हैं। तो सेम केस यहाँ पे मान लेते हैं कि थोड़ा सा एक पॉज दिया, पॉज लेने के बाद दोबारा ऊपर गया, तो स्टॉप लॉस आप लोग यहाँ लगाओगे, टारगेट लोगे आप लोग 15 से 20% तक। तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.